खतरना कहना अवाज हम लोग यह आज mix vegetable पकोड़ा बना रहे हैं दोस्तों यह बाहर से करा रहे तो बनते ही है अंदर बहुत soft रहेंगे और सब्जी भी इसमें सारी कच्ची वाली है तो आपको ज्यादा टाइम नहीं लगेगी इसको बनाने में और मेरे चटोरों कैसे हुआ एक नई trick लेकर आया हूँ जिसमें आपको वेट नहीं करना पड़ेगा सब जैने फटा फट गर्मा गरम पकोड़े enjoy कर पाएंगे तो चलो start करते है सबजी की cutting में variety रखने है दोस्तों ये मैं एक गाजर को grate कर रहा हूँ जो मोटी वाली setting होती है उससे मतलब थिक setting से ऐसे बड़े बड़े लच्छे बनेंगे तो ये बहुत बड़िया लगते है सेम यही साइड से एक आलू भी grate करना है तो ये गाजर और आलू के तो लच्छे हो गए बाकी सबजी हम लोग काट कर डालेंगे मैंने एक आलू और काट के लिया है इसी के साथ में ये दो गोबी के फूल है जिसको छोटा छोटा पीस में काट लिया एक बड़ा सारा प्या से डाल दिया और इसको अच्छे तरह मिक्स करना है नमक हम लोग पहले इसलिए मिला रहे ताकि बाद में मिक्सिंग में प्रॉब्लम नहीं आए और सबजी सारी थोड़ी सॉफ्ट हो जाए नमक मिलाने के बाद एक दो मिनट तक इसको रखना है तब तक तेल टिका लेते है तो फ्राइ करने के लिए मैंने ये तेल को हाई हीट पे रखा है ताकि ये गरम हो जाए और हम लोग को गरम तेल भी लगेगा बैटर में तो बैटर बना लेते हैं बैटर बनाने के लिए ये मैंने 250 ग्राम के आसपास बेशन लिया है दो कप है ये इसी के साथ में हम लोग लिया है और इसके जगे आप चाओ तो नीम्बू या अमचूर भी डाल सकते हो चलो यह सब तो हो गया पकोड़े को क्रिस्पी बनाने के लिए दो बड़े चम्मच चावल का पाउडर है चावल का आठा भी ले सकते हैं और एक चम्मच जीजी पेस्ट तो फाइनली अपना ज ज्यादा मत डालेगा क्योंकि सबजी भी पानी थोड़ा बहुत रिलीस करती है तो कम कम करके पानी डालिए और इसमें ऐसी कोटिंग दिख रही है आपको यह एकदम परफेक्ट है इसमें बिल्कुल भी ज्यादा बेसन और मत डालेगा हम लोग जो टेखनीक से बना रहे इ एकदम परफेक्ट दिख रहा है तो इसमें डालना है गरम तेल तो तेल जो गरम हो रहा था ना वो ही इसमें दो बड़े चम्मच डाल देंगे दो टेवल स्पून बराबर है यह गरम तेल से पकोड़े बाहर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट बनते है और साथी में मैंने य कानफूर टी स्पून या कॉटर चम्मच खाने का सोडा भी लिया है एकदम कम कॉंटिटी है सोडा टालने से बेसन जादा फूलेगा और सोडा और ओल को अच्छे तरह मिक्स कर लेंगे दो मिनिट कम से कम इसको फेटना है दोस्तों अपने हाथों से ही बिल्कुल ऐसे और में आप देख सकते हो ऐसी कंसिस्टेंसी चाहिए फ्लोइंग टाइप है ना चलो तेल भी पूरा गरम हो चुका है अब हम लोग पकोड़े बनाते है तो एकदम छोटे छोटे पीसेज लेंगे क्योंकि इसमें बेसन काफी फूलता है समझिए एक है दोपी सबजी को ले ले है और अभी हम लोगो इनको फ्राइ करना है 95 परसेंट तक इनमें कलर जल्दी जल्दी नहीं लेकर आना दोस्तों क्योंकि सबजी कच्छी है न तो फ्लेम को आप उपर नीचे कर सकते हो लेकिन हीट को मेंटेन करना है मीडियम पर ही ताकि यह सारे एक साथ कलर लेकर आया है पहले यह एवन नहीं दिख रहे थे कुछ ब्राउन कुछ यलो अभी आप देख सकते हो सब में एकदम एवन कलर आ चुका है गोल्डन लगरे एकदम लाइट गोल्डन है यह अभी तो आप इनको बाहर निकालते है यह वैसे 95 परसेंट ही रेडी हुए है और मैं इसको एक स स्ट्रेनर यह प्लेट जिसमें होल होता है दूद वाली प्लेट उसमें रख सकते हैं तेल से निकालने के बाद भी इसमें पकने का प्रोसेस चलता रहता है और अभी आप देख सकते हुए एकदम सॉफ्ट वाले पकोड़े बने है चाहो तो ऐसे भी खा सकते हैं लेकिन जल्दी जल्दी और जादा बनाने के लिए बहुत सारे डालते थे तेल में अगर वैसे करें तो तेल ठंडा पड़ जाएगा दोस्तु इसलिए मैं भी इसको आज तीन बार में बना रहा हूं ताकि सारे के सारे पर्फेक्ट बने ओईली ना लगे बस आप ये वारे ट्रिक ट्राई करिएगा सब घरवालों को एक साथ में गरमा गरम और क्रिस्पी पकोड़े बिलेंगे और मैंने अभी सारे के सारे रेडी कर दिया है 95% फ्राई करके और इनको 5 मिनिट तक ठंडा भी कर दिया तेल अभी फुल हीट पे रखा है ताकि ये बढ़िया से गरम हो अब हम लोग फ्लेश फ्राई करेंगे तो पकोड़े हम लोग निकाल लेते कोई भी एक प्लेट या बोल में ताकि डालने में प्रॉब्लम ना आये गरम गरम तेल में और फिर तेल एकदम जादा गरम होना चीग है एकदम ध्यान से साइट से हम लोग इनको क्रिस्पी गड़ना है ज्यादा टाइम बिलकुल नहीं लगती है इनमें एकदम इवन कलर और करारापन आ चुक है तो अब निकालते हैं इनको एक बोल में हाँ वापिस बोल में निकालना है और इसमें डाल रहा हूं मैं थोरसा चाट मसाला आपको अगर जाथा स्प करारे बनते हैं यार अब मैंने इसको एक टिशू पेपर में निकाल लिया है ताकि जो भी एक्स्ट्रा ओईल है वो एब्जॉब हो जाए और फिर हम लोग इनको गर्मा गर्म सर्फ करेंगे यह मैंने हरी चटनी जो चाट वाली होती है वो और साथ में टमेटो केचप रख दस मिनिट होती है अभी भी आप सुनिये कितनी खतर नाक आवाज है एकदम जादा क्रंची रहते है बाहर से और अंदर से स्वाफ्ट तो कब प्लाना बनाने का तो कैसे लेगी रेसिपी दोस्तों अगर अच्छी लेगी तो लाइक बटन नहीं अच्छी लेगी तो डिसलाइक बटन और ऐसे अगर आपको मॉनसून स्पेशल रेसिपी देखनी है तो कॉमेंट करकर जरूर से बताइएगा वीडियो के नीचे फॉलो बटन होगा या फि इसको क्लिक जरूर से करिए ताकि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिले आज के लिए इतना ही बाई बाई टेक केर